Realme 8 and 8 Pro, बाकी कंपनियों को इस 2020 में बहुत कुछ फर्क पड़ा होगा, लेकिन Realme की कहानी ऐसी चल रही है कि Realme ने पूरा एकदम भोकाल मचा रखा है। मतलब वो फास्टेस्ट ग्रोइंग वाला जो खिताब है ना, वो अपने साथ से कहीं जाने नहीं देना चाहता। अब इतने सारे फोन लॉन्च हुए हैं, ऑलमोस्ट हमको 3 महीने पहले ही सितंबर के मंथ में देखने को मिली थी Realme 7 series, और यहां पे मतलब दो पिलर पॉइंट थे जिसमें हमको 65 वोल्ट की चार्जिंग सबसे पहले देखने को मिली थी, बहुत ही कमाल की चीज थी। और उसके बाद दूसरी चीज जो है super AMOLED display with in display fingerprint. अब सुपर AMOLED display हमको 20,000 के नीचे की प्राइस रेंज में सैमसंग के फोन्स में भी देखने को मिलती है, लेकिन उसमें परफॉर्मेंस नहीं देखने को मिलती है। लेकिन यहां पे सारी चीजें ही बिल्कुल टॉप नॉच थी। और अभी आने वाला है Realme 8 and 8 Pro। Xiaomi की हालत टाइट है, अभी तक उनसे Note 10 series भी लॉन्च नहीं हुई है और ये 7 सीरीज को लॉन्च करने के बाद अब 8 सीरीज की तैयारी कर रहे हैं। और ये जो स्टार्टिंग आने वाले 2 मंथ है ना, जिसमें जनवरी और फरवरी, इसमें Realme की हमको दो सीरीज दी, दो नहीं तीन सीरीज देखने को मिलेंगी, Realme X7 series, Realme Narzo 30 series और उसके बाद Realme 8 series. इस वीडियो में आपसे मैं बात करने वाला हूं अपकमिंग Realme 8 Pro की कि क्या क्या इसमें कुछ खास देखने को मिल सकता है। अब डेडिकेटली इसकी बात करना इसलिए बनता है क्योंकि भाई Realme की जो ये नंबर सीरीज है ना, वो एकदम super value for money series होती है और इसके लिए डेफिनेटली आपको वेट करना बनता है अगर आप एक किफायती दर में काफी कमाल का स्मार्टफोन चाहते हैं तो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमेशा की तरह आपको वीडियो को लाइक कर देना है और उसके बाद अगर आप चैनल में पहली बार आए हो तो मेरा नाम है अरविंद और आप देख रहे हैं tech master. चैनल को सब्सक्राइब और कर लो, बेल आइकन को प्रेस। तो let's start the video. अब सबसे पहले ही मैं आपको एक चीज बता दूं कि हमको सब कुछ पता है Realme X7 and X7 Pro में, जो चाइना में ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है और इंडिया में बहुत ही जल्दी आने के चांसेस हैं। और चांसेस क्या मतलब 100% कंफर्म ही है जनवरी के महीने में। तो इससे रिलेटेड ही होगी ये जो 8 सीरीज है। मतलब जैसे हमको Narzo 20 सीरीज और Realme 7 series देखने को मिली है ना, वैसे ही 8 सीरीज और यहाँ पे X7 series होने वाली है। अब Realme 8 Pro का जो डिजाइन होगा वो सेम हमें Realme X7 series जैसा देखने को मिलेगा। रेयर में क्वाड रियर कैमरा होगा और इसी के साथ पॉलीकार्बोनेट बैक होगा। मतलब Realme से तुम कुछ भी एक्सपेक्ट कर लो, लेकिन ग्लास बैक ना जी ना कर ही नहीं सकते, देगा ही नहीं भाई साहब। आगे की तरफ हमको पंच होल देखने को मिलेगा, सेम सेम डिजाइन होने वाला है, लेकिन स्टिल जो आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो देखने को मिलेगा वो एज कंपेयर टू 7 Pro के ज्यादा देखने को मिलेगा। तो ये अगेन एक काफी सही चीज है। और उसके बाद सारी चीजें बिल्कुल वैसी की वैसी होने वाली हैं। 3.5 mm का जैक होगा, USB Type-C देखने को मिलेगी और इसी के साथ हमको मेट फिनिश में बैक का डिजाइन देखने को मिलने वाला है, जो लुक वाइज काफी ठीक ठाक लगता था। अगर Realme 7 Pro की मैं आपसे बात करूं तो ये अभी भी 20,000 की प्राइस में बिल्कुल बेस्ट स्मार्टफोन बना हुआ है और वैसे ही होगा Realme 8 Pro। और अब आपसे बात करूं मैं इसके डिस्प्ले की, तो हमको 6.67 इंचेस की एमोलेड या सुपर एमोलेड या फिर IPS LCD। अब यहाँ पे मैंने इतनी सारे वीडियोस देख मारे, इतनी सारी मैंने इस वेबसाइट पे रिसर्च करी, लेकिन किसी को भी कंफर्म नहीं है। लेकिन स्टिल अगर आप एक स्मार्टफोन इंडस्ट्री को थोड़ा गौर से देखते हो तो आपको सारी चीजें एकदम पता लगने लग जाती हैं। तो अकॉर्डिंग टू मी ये चीजें ऐसे चलने वाली हैं कि जो Realme X7 series होगी ना, उसमें हमको सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ देखने को मिलने वाली है हायर रिफ्रेश रेट, और उसके बाद जो हमको नार्जो सीरीज होगी उसमें IPS LCD देखने को मिलेगी। और चूंकि हमको Realme 7 Pro के साथ ऑलरेडी सुपर एमोलेड देखने को मिल चुकी है तो डाउनग्रेड तो नहीं होने वाला है। तो यहां पे हमको किसी प्रकार की हायर रिफ्रेश रेट का सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा। Super AMOLED display with in display fingerprint हमको इसमें भी देखने को मिल जाएगा। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं यहां पे, क्योंकि मैंने एक माधव सेठ का इंटरव्यू देखा था, उसमें सीधा सा उन्होंने कहा था कि जैसे जैसे नंबर सीरीज बढ़ती जा रही है ना, तो जो प्रो होता है इस साल का वो नेक्स्ट ईयर का जो नॉर्मल नंबर होगा वो ले लेगा, और जो इस अगले साल का प्रो होगा ना वो थोड़ा सा और आगे बढ़ जाएगा। तो यहां पे हमको आगे बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, पीछे कोई चीजें नहीं देखने को मिलेगी। तो यहां पे एक फुल HD resolution वाला सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलने वाला है, और किसी भी प्रकार की हमको हाई रिफ्रेश रेट का सपोर्ट नहीं देखने को मिलेगा। वाइड वाइन L1 का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। और वाइड वाइन L1 वाली बातें मैं आपको क्यों बोल रहा हूं यहाँ पे, क्योंकि इस स्मार्टफोन इंडस्ट्री को अगेन मैं यहाँ पे बोलना चाहूंगा, थोड़ा सा गौर से समझते हो, बार बार में इसी को ध्यान में रखते हुए चलते हो ना, आपको थोड़ी बहुत चीजों का आइडिया काफी कंफर्मली तरीके से हो जाता है। तो डेफिनेटली मेरे अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे सुपर एमोलेड डिस्प्ले ही देखने को मिलेगा with no high refresh rate. और उसके बाद मैं बात करूं इसके प्रोसेसर की, इसकी ताकत की, तो यहाँ पे हमको मेन अपग्रेड देखने को मिलने वाला है। बाकी सारी चीजें ऑलमोस्ट सेम सेम होने वाली हैं, लेकिन यहाँ पे हमको Qualcomm Snapdragon 750G देखने को मिलेगा, क्योंकि ऑलरेडी Realme ने सारी चीजें यूज कर ली हैं अप टू स्नैपड्रैगन 730G तक, और अभी बच के निकल के आता है स्नैपड्रैगन 750G। और इस चीज के सॉलिड रूमर्स भी हैं कि हमको ये देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन 750G के ऊपर, जो एक 5G capable processor है, 8 nm architecture based है, और इसके अंतुतु बेंचमार्क की मैं आपसे बात करूं तो ये 3,25,000 के ऑलमोस्ट निकल के आते हैं। इसके बाद हमको Realme UI 2.0 देखने को मिल जाएगा, और ये out of the box Android 11 पे आने वाला है। इसी के साथ 6GB 128GB और 8GB 128GB के आपको रैम वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे इसमें। और उसके बाद मैं बात करूं यहां पे आपसे कैमरा डिपार्टमेंट की, तो बेसिकली यहां पे Mi 10i आने वाला है 108 मेगापिक्सल का कैमरा लेके, वो भी बजट रेंज में। और हमने हमेशा से देखा तो है कि Realme और Redmi ना किसी चीज में चूकते नहीं है, सारी चीजें ऑलमोस्ट सेम डाली जाती हैं। तो यहां पे हमको चांसेस हैं कि 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाए रेयर में, क्वाड रियर कैमरा। यहां पे सैमसंग का HM2 sensor लगा होगा अगर ये 108 मेगापिक्सल के कैमरा के साथ आता है तो। और इस चीज को डेफिनेटली मैं मानता हूं कि शायद आ सकता है 108 मेगापिक्सल के साथ। इसी के साथ हमको वही अल्ट्रा वाइड टेलीफोटो लेंस और डेप्थ सेंसर और देखने को मिल जाएंगे। 32 मेगापिक्सल की हमको सेल्फी देखने को मिलने वाली है फ्रंट में। और इसी के साथ मैं बात करूं इसकी बैटरी डिपार्टमेंट की, तो हमको लास्ट टाइम 7 Pro के साथ देखने को मिली थी 4500 mAh की बैटरी, और उसका सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ बैटरी बैकअप इतना कमाल का था कि वो सैमसंग के 6000 mAh वाले फोन को भी बीट कर दे रहा था।
यहाँ पे मतलब सुपर एमोलेड डिस्प्ले के साथ चीजें काफी कमाल की हो जाती हैं और इसकी जो बैटरी ऑप्टिमाइजेशन है ना वो बिल्कुल टॉप नॉच है। तो यहाँ पे हमको ऑलमोस्ट 5000 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी with same 65 watt of fast charging. तो यहाँ भी चीजें बिल्कुल टॉप नॉच चल रही हैं। इसके बाद मैं बात करूं इसकी प्राइस की, तो ऑलमोस्ट ये प्राइस हमको देखने को मिलेगी 22,000 के लगभग, क्योंकि मैंने जैसे आपको बोला कि जो नंबर सीरीज है ना वो प्रो की जगह नेक्स्ट वाला आ जाता है और जो प्रो है वो थोड़ा सा आगे बढ़ जाता है। तो यहाँ पे हमको ऑलमोस्ट 22,000 की प्राइस में देखने को मिलने वाली है। और उसके बाद हम बात करें इसकी Launch Date की, तो ये हमको देखने को मिलने वाला है फरवरी स्टार्टिंग में। सॉलिड तरीके से आप इसको मान सकते हो कि आपको ये फरवरी के मंथ में देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी कहानी है इसी Realme 8 Pro की। बाकी अगर आप अपग्रेड के नाम पे देखो तो यहाँ पे कुछ चीजें अपग्रेड हैं, 108 मेगापिक्सल का कैमरा, उसके बाद एक 5G phone होने वाला है, स्नैपड्रैगन 750 के ऊपर आएगा। बाकी सारी चीजें ऑलमोस्ट सेम होंगी, डिजाइन में हमको थोड़ा सा इजाफा देखने को मिल जाएगा। तो आपको अगर ये स्पेसिफिकेशन, फीचर्स और सारी चीजें, प्राइस वगैरह पसंद आती है तो डेफिनेटली आप Realme 8 Pro के साथ वेट कर सकते हो, क्योंकि अगेन मैं आपको बोल देता हूं कि ये 100% एक वैल्यू फॉर मनी डिवाइस होगा आपके लिए। तो वैसे यार आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो डेफिनेटली आपको वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और उसी के साथ करना है बेल आइकन को press. As usual have a fantastic day और मैं मिलूंगा आपसे अगले वाले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।